13.3.3 गोली लेंसों के लिए चिन्न परिपाटी लेंसों के लिए हम गोली दरपणों जैसी ही चिन्न परिपाटी अपनाएंगे दूरियों के चिन्नों के निर्धारन के लिए हम यहां भी उन्ही नियमों को अपनाएंगे दरपणों के समान लेंसों में भी सभी माप उनके प्रकाशिक केंडर से लिये जाते हैं परिपार्टी के अनुसार उत्तल लेंस की फोकस दूरी धनात्मक होती है जबकि अवतल लेंस की फोकस दूरी धनात्मक होती है आपको धुरू से प्रतिविम की दूरी V तथा लेंस की फोकस दूरी F वस्तु की उचाई H तथा प्रतिविम उचाई H- के मान में उचित चिन्हों का चैन करने में सावधानी बरतनी चाहिए 13.3.4 गोलिये लेंस से प्रतिविम रचना के नियम लेंस की मोटाई कम होने के कारण हम किरन आरेक के लिए लेंस को दो सतहों के स्थान पर एक ही सतह की भाती मानेंगे अपवर्तन के नियमों के अनुसार नीचे दिये गये किरन आरेकों का अध्यन करें आपस में चर्चा करें कि मुख्य अक्ष पर गमन कर रही प्रकाश किरन की दिशा अपवर्तन के पश्चात कैसी होगी प्रकाशिक केंडर से गुजरने वाली प्रकाश किरन की दिशा क्या होगी मुख्य अक्ष के समनांतर गमन कर रही प्रकाश किरनों का क्या होगा फोकस बिंदू से गुजरने वाली किरन का क्या होगा एक अनिस्थिती के बारे में विचार कीजिए यदि प्रकाश की कुछ समनांतर किड़ने मुख्य अक्ष से किसी कोण पर लेंस पर पड़े तो क्या होगा इस स्थिती में किड़ने फोकल प्लेन पर किसी बिंदू से गुजरती नजर आएगी उत्तल लेंस के लिए अथवा अपसरित होती प्रतीत होंगी अफ्तल लेंस के लिए चित्र 18 देखें